तो नेक्स्ट जो है हम कर रहे हैं किसमें, जो है Types of Bills in Parliament में अगला जो हमारे पास टाइप है सेकंड कौन सी है, सबसे पहले क्या है, ऑर्डिनरी बिल था, अब सेकंड कौन सा है, मनी बिल। तो मनी बिल जो है, ओके, तो मनी बिल जो है क्या है, बिल्स दैट डील्स जो है सोलेली विद आर और मोर मैटर्स अंडर आर्टिकल 110 के 110 आर्टिकल के अंडर जो भी डील्स की के बारे में बात की है, जो भी मैटर्स इसके अंडर आते हैं, उस पे जो है क्या है, उस पे मनी बिल जो है पेश किया जाता है। ओके, तो मनी बिल जो है ये है क्या, अगर मैं बात करूँ आर्टिकल 110 में जो है क्या है, इसमें जो है टैक्स टैक्सटेशन है, ठीक है, टैक्स के बारे में बात की गई है कि कौन-कौन से टैक्स बनते हैं जिनसे जो है हम, जो हम जो है टैक्स पे करते हैं। जैसे हम जो है कुछ टैक्स इनडायरेक्ट पे करते हैं, कुछ डायरेक्ट पे कर देते हैं, ठीक है, वो वाले हो गए टैक्स आ जाएँगे, आप जो है जो जो टैक्स पे करते होंगे। नेक्स्ट इसमें आ जाएगा एक्सपेंडिचर, खर्चे के बारे में बात की गई होगी, ठीक है, तो वो वाला आ जाएगा। उसके बाद जो है सी एफ आई यानी कि consolidated funds of fund of India and C O F I, ठीक है, ये क्या करते हैं जो सी एफ आई है, मतलब इनसे जो है क्या होता है, कस्टडी और विड्रॉ, ठीक है, मतलब खर्चे के बारे में कितना आया वो वाली जो है इसमें आया जाता है। क्लियर, ओके। तो ये क्या है, इसमें जो भी मतलब जो आर्टिकल, आर्टिकल याद रखना कि आर्टिकल कौन सा है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कौन सा आर्टिकल है जिसके अंडर जो है क्या आता है, मनी बिल आता है, तो उसके बारे में अगर हम बात करें तो वो है कौन सा आर्टिकल है, 110। ओके, अब जो है इसमें बात देखो, borrowing of money by the government क्या है, जैसे बैंक ऑफ वर्ल्ड बैंक की बात कर ले, इंटरनेशनल बैंक की बात कर ले, यानी कि जो गवर्नमेंट है वो किस किस से उधार ले रही है, कहाँ कहाँ से पैसा ले रही है, ठीक है, ब्रोविंग, ठीक है, तो उसके बारे में वो है कि गवर्नमेंट जो है किस किस के से ले रही है। आगे टैक्स क्या है, इम्पोजिशन जो है abolish, abolish and regulation and many more. इसमें क्या है, टैक्स हम बात करें तो कई तरह के होते हैं, ठीक है, तो वो वो वाली बात की गई कि रेगुलेशन जो है एंड मैनी मोर जो है बहुत सारे हैं टैक्स जो हम देते हैं, तो वो वाले हो जाते हैं। और जो है आगे क्या है, इस बिल को यानी कि जो मनी बिल है इसको जो है कहाँ पे इंट्रोड्यूस कहाँ किया जाता है, देखो हम यही बात कर रहे हैं कौन से बिल को पहले कहाँ पे लाया जाता है, कहाँ पे पेश किया जाता है, वो हम करते हैं। देखो जाएगा तो संसद में ही, ठीक है ना? कोई बिल भी बनेगा तो वो जाएगा कहाँ पे? संसद में ही जाएगा। लेकिन वो अपर हाउस में मतलब कि वो लोकसभा में पहले जाएगा या फिर जो है अगर हम बात करें राज्यसभा में पहले जाएगा तो वो चीज़ हमें पता होनी चाहिए कि ऑर्डिनरी बिल पहले जो है कहाँ जाता है, या दोनों में से कहीं भी जा सकता है, कैसे है कैसे नहीं है, तो वो हम करें। तो जो मनी बिल है ये इंट्रोड्यूस कहाँ किया जाएगा, ये इन ओनली लोकसभा, लोकसभा में जो है क्या है किया जाएगा इंट्रोड्यूस। लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें with prior recommendation on president, पहले जो है किन से रिकमेंडेशन ली जाएगी, लोकसभा के द्वारा प्रेसिडेंट से। अगर लोग जो है प्रेसिडेंट ने जो है इस पे जो है सहमति जता दी, रिकमेंडेशन दे दी, तो जाकर ये लोकसभा जो है इसे लोकसभा इसे इंट्रोड्यूस करेगा। ओके, अगर मतलब मान लो लोकसभा के द्वारा इसको पास कर दिया गया, ठीक है, पास बाय जो है सिंपल मेजॉरिटी। देखो अब जो है मनी बिल जो है ये किस मेजॉरिटी से पास होगा, सिंपल मेजॉरिटी। अब देखो हम सिंपल मेजॉरिटी की बात करते हैं, स्पेशल मेजॉरिटी की बात करते हैं, इफेक्टिव मेजॉरिटी होती है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि क्या कौन सी होती है। तो सिंपल मेजॉरिटी जो है क्या है, जैसे मतलब बाद में इसको मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी। वैसे क्या है, मैंने पहले भी बताया आपको कि सिंपल मेजॉरिटी की होती है, जब हमने अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किया था तो उसमें मैंने आपको बताया था, ठीक है, कि सिंपल मेजॉरिटी क्या होती है और स्पेशल मेजॉरिटी क्या होती है। तो यहाँ पे जो है क्या है, अगर मनी बिल, मनी बिल में है तो मनी बिल जो है क्या होगा, लोकसभा से जो है पास बाय किस मेजॉरिटी से होगा, सिंपल मेजॉरिटी से। उसके बाद ये कहाँ जाएगा, then Rajya Sabha. उसके बाद ये कहाँ जाएगा, राज्यसभा में। ओके, अब राज्यसभा जो है does not have the authority to amend and और क्या है, रिजेक्ट द बिल. मतलब कि अगर हम बात करें, बेशक लोकसभा ने जब उसे पास कर दिया तो राज्यसभा जो है इस पे किसी भी तरह की उसके पास कोई भी ऐसी अथॉरिटी नहीं है राज्यसभा के पास कि वो इसे अमेंड कर सके या फिर इस बिल को रिजेक्ट कर सके। क्लियर? ना तो अमेंड कर सकती है ना ही रिजेक्ट कर सकती है कौन, राज्यसभा। ओके, उनको जो है आया है तो लेना पड़ेगा, अब जब लोकसभा ने पास कर दिया है तो ठीक है। अब जो है देखो क्या है, राज्यसभा में जाएगा लेकिन उसके पास अथॉरिटी नहीं है इसे रिजेक्ट करने की, तो क्या है, कैन ओनली रिकमेंडेशन, ओनली उसे क्या है रिकमेंडेशन करनी पड़ेगी, लेकिन जो है क्या है, Lok Sabha accept it reject it. Okay, मतलब कि ये इसको सिर्फ रिकमेंडेशन दे सकते हैं किसको, राज्यसभा सिर्फ रिकमेंडेशन कर सकती है किसको, लोकसभा को, इसे एक्सेप्ट करने की, रिजेक्ट करने की, अदरवाइज कोई अथॉरिटी नहीं है उनके पास, लेकिन जो है रिकमेंडेशन कर सकती है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। ओके, अब जो है इसमें आगे जो है नेक्स्ट क्या है, तो ओके, तो क्या है कि लोकसभा जो है इसे एक्सेप्ट एक्सेप्टेड रिजेक्टेड इन इन जो रिकमेंडेशन करेगी कौन? राज्यसभा। अगर राज्यसभा इसको क्या करती है, रिकमेंडेशन करती है, वो उनकी इच्छा है, लोकसभा की इच्छा है कि उसको जो है एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे। कोई बंदिश नहीं है लोकसभा के ऊपर कि वो जो अगर राज्यसभा ने उस मनी बिल में जो है कुछ रिजेक्ट किया है, जहाँ कुछ रिकमेंडेशन दिए तो वो लेने ही पड़ेंगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे लोकसभा को सिर्फ वो रिकमेंडेशन दे सकती है, इसके अलावा लोकसभा के ऊपर किसी भी तरह का कोई दबाव नहीं है, कोई बंदिश नहीं है कि वो उन रिकमेंडेशंस को माने। वो उन्हें मान भी सकती है और खत्म भी, रिजेक्ट भी कर सकती है, उनको नहीं भी मान सकती। लेकिन देखो राज्यसभा के पास, देखो उसके पास अथॉरिटी नहीं है, रिकमेंडेशन दे सकती है, लोकसभा माने ना माने वो उनकी इच्छा है। लेकिन इनके पास ये है कि कैन होल्ड, ये इस बिल को, मनी बिल को क्या है, होल्ड कर सकते हैं कितने दिन के लिए, चौदह चौदह दिन तक या चौदह दिन से कम, ठीक है, फोर्टीन डेज फॉर फोर्टीन और लेस देन फोर्टीन डे। ओके, तो ये समझ में आपको आ गया कि मनी बिल जो है ये क्या है और इसमें कैसे कैसे काम होता है। तो ये कहाँ पे पे, पेश किया जाता है, लेकिन उससे पहले लोकसभा में पेश होता है, इंट्रोड्यूस करते हैं, लेकिन उससे पहले किसकी रिकमेंडेशन ली जाती है, तो वो ली जाती है किनकी, प्रेसिडेंट की। और लास्ट में प्रेसिडेंट के पास ही जाना है भाई, वो तो कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि उन, उनकी तो पहले रिकमेंडेशन के साथ हुआ है, तो वो इसको जो है एक्सेप्ट करेंगे ही करेंगे। ओके, ठीक है, तो फिर बाद में ये बिल क्या बन जाएगा, एक एक्ट बन जाता है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास कौन सा है, हमारे पास थर्ड बिल आता है, कौन सा, फाइनेंशियल बिल्स। फाइनेंशियल बिल्स जो होते हैं ये कौन से होते हैं और इसमें क्या होता है, इसके बारे में हम करते हैं। तो ये क्या होते हैं, नॉन मॉनेटरी इश्यूज, जो नॉन मॉनेटरी इश्यूज होते हैं वो वाले, और प्लस इसमें जो होते हैं मॉनेटरी इश्यूज जो होते हैं लिस्टेड इन आर्टिकल 110। तो 110 जो आर्टिकल है वो इसमें शामिल होते हैं, और इसके अलावा जो नॉन मॉनेटरी इशू होते हैं वो होते हैं उन, इन दोनों का जो मेल होता है, इन दोनों को मिलाकर जो बनता है वो कौन सा बिल होता है, तो वो होता है फाइनेंशियल बिल। अब फाइनेंशियल बिल अगर हम बात करें तो यहाँ पे इसमें कुछ देखो दोनों का मेल है, मतलब कि इसमें जो है देखो मनी बिल भी आ जाते हैं, तो मनी बिल यानी कि मनी बिल को हम फाइनेंशियल बिल भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या है आर्टिकल 110 जो है वो आ रहा है। तो 110 जो आर्टिकल है वो किससे संबंधित है, तो वो तो है किससे, मनी बिल से।
तो मनी बिल से संबंधित है तो इसका मतलब अगर वो आर्टिकल इसमें आ गया तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो मनी बिल है उनको हम फाइनेंशियल बिल भी कह सकते हैं, क्योंकि उसमें अब देखो इसमें स्मेल जो है सिमिलर क्या है दोनों में, मनी बिल और फाइनेंशियल बिल में। अब इसमें जो है क्या है सिमिलर क्या है, similar to money bills in two जो है क्या है रिस्पेक्ट्स, टू रिस्पेक्ट्स है इसमें। कौन कौन से, फर्स्ट तो ये कि ये only in introduction in only किसमें होता है, लोकसभा में। जैसे मनी बिल का आया क्या है जो है सिर्फ कहाँ पे उसे पेश किया जा सकता है, लोकसभा में। तो इस जो फाइनेंशियल बिल होता है वो भी लोकसभा में ही जो है क्या है पेश किया जाता है, इंट्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। आगे रिक्वायरीज जो है प्रियो जो है प्रायर रिकमेंडेशन ऑफ प्रेसिडेंट, यानी कि इसमें क्या है कि जो है ये बिल भी जैसे मनी बिल जो है पहले जो है प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन ली जाती है उसमें, ऐसे ही जो है फाइनेंशियल बिल में भी जो है पहले जो है प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन ली जाएगी लोकसभा के द्वारा, ठीक है, ओके। तो इसमें के बाद जो है इसमें ये तो हो गया सिमिलर के मतलब ये सिमिलैरिटीज हैं इन दोनों बिल्स में। डिफरेंस क्या है, differ from money bills as, तो क्या है मनी बिल से डिफरेंट कैसे है ये? ये तो मनी बिल के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये तो सिमिलर है, लेकिन डिफरेंट क्या है, डिफरेंट की बात हम करते हैं तो can be either rejection and amended Rajya Sabha. तो इसमें क्या है कि ये जो राज्यसभा है, देखो मनी बिल में वो रिजेक्शन नहीं दे सकते, अमेंडेड नहीं कर सकते, ओके। लेकिन इसमें क्या है, इसमें राज्यसभा जो है वो रिजेक्ट रिजेक्ट भी कर सकती है और अमेंड, यानी कि वो कहेगी कि इसमें कुछ शोध की जाए या कुछ इसमें जो है आ, संशोधित किया जाए, यानी कि उसमें कुछ गड़बड़ है उसको जो है सुधार कर फिर दोबारा से लेके आया जाए, ठीक है, वो ऐसा कह सकती है, ये उनके पास अथॉरिटी होगी इसमें, ठीक है, उसमें अथॉरिटी ये नहीं थी। इसमें क्या है, डेडलॉक पॉसिबल है, इस उसमें जो है कुछ नहीं कर सकती, लेकिन इसमें क्या है, इसमें डेडलॉक जो होगा वो जो है इनके पास पॉसिबल है, लगा लगा सकते हैं यहाँ पे। तो प्रेसिडेंट फिर क्या करता है, डेडलॉक जब लग जाता है, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा जब इसको कर देती है तो फिर क्या है, जो प्रेसिडेंट है वो जो है ज्वाइंट सेशन लेके आता है, मतलब वो क्या कहता है, प्रेसिडेंट मे कॉल, फिर ज्वाइंट सेशन बुलाता है, ठीक है, जो आर्टिकल 108 में लिखा गया है के अंडर आता है, तो ज्वाइंट सेशन बुलाया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है क्या है, प्रेसिडेंट जो है कंसेंट विद होल्ड या रिटर्न जो है जो है करता है, ठीक है। तो इसको जो है क्या कर किया जाता है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको इतना रखना है इसमें याद कि अगर डेडलॉक पॉसिबल होता है इसमें, ठीक है, तो फिर क्या है, प्रेसिडेंट जो है आर्टिकल 108 के तहत वो जो है ज्वाइंट सेशन को बुलाता है, ओके। नेक्स्ट इसमें आता है, नेक्स्ट हम करते हैं इसमें तो नेक्स्ट जो है फाइनेंशियल बिल में क्या है, ऑल, अ, जो है क्या, all money bills are financial bill. जो मैंने आपको पहले ही बताया है क्या है, जो सारे ही, अ, जो मनी बिल्स होंगे उनको जो है क्या कहा जाता है, फाइनेंशियल बिल। बट जो ऑल फाइनेंशियल बिल होंगे वी, अ, जो है आर नॉट मनी बिल, तो वो जो है जो फाइनेंशियल बिल होंगे वो मनी बिल नहीं हो सकते, मनी बिल फाइनेंशियल बिल हो सकती है क्योंकि इसके अंदर आर्टिकल जो है 110 आता है, इसलिए। नेक्स्ट देखो तो नेक्स्ट क्या है, मनी बिल्स। इसमें कौन कौन से बिल्स आते हैं, मनी बिल्स आर्टिकल 110 आ गया। आर्ट-, आगे जो है फाइनेंशियल बिल 1 जो होता है वो कौन से आर्टिकल के अंडर आता है, तो आर्टिकल 117 1 के अंडर आता है। इसमें क्या कहा गया है, आर्टिकल जो 110 है, ठीक है ना, जिसमें जो भी मनी बिल का जो, अ, मैटर्स आते हैं वो वाले, तो आर्टिकल 110 मैटर और plus other matters of general legislation, ठीक है, लेजिस-, अ, सॉरी, लेजिस्लेशन, जो जनरल लेजिस्लेशन होगा उसके मैटर्स, ठीक है, उसके जो, जो भी अदर्स मैटर्स होंगे और आर्टिकल 110 के मैटर्स, वो जो है हमारा क्या होगा, फाइनेंशियल बिल जो होंगे फर्स्ट होगा आर्टिकल 1, अ, जो है 171 आर्टिकल के अंडर। आगे जो है फाइनेंशियल बिल सेकंड जो आ जाता है हमारे पास, वो कौन से आर्टिकल है, वन हंड्रेड, अ, स-, अ, 117 3, ठीक है। इसके अंडर, इस आर्टिकल के अंडर हम बात करें तो इसमें क्या आता है, इसमें कौन से मैटर्स क्या आता है इसमें, तो वो हम देखते हैं। Provisions involving expenditure from consolidated fund of India, जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है फ्रॉम, उससे जो है क्या खर्च, अ, जो है प्रोविजंस इन्वॉल्विंग, अ, जो एक्सपेंडिचर खर्चा होता है तो वो होता है, ठीक है, इसमें। ओके, और क्या होता है, does not include any of the matters mentioned in the article 110। तो इसमें क्या है, ऐसा कोई भी मैटर, ऐसा कोई भी मैटर जो है वो इसमें शामिल नहीं है किसमें, फाइनेंशियल बिल सेकंड में, और आर्टिकल जो है एक सौ सतारह तीन वाले में, इसमें जो है कोई ऐसा मैटर नहीं आता जिसमें आर्टिकल 110 का कोई मैटर हो, ठीक है, does not mention, clear, okay. तो ये हो गया हमारा फाइनेंशियल बिल। अब जो है देखो क्या है कि अगर हम बात करें ना तो जो ए, लास्ट में अगर, अ, फाइनेंशियल बिल आया तो वो कौन सा था, द टैक्सेशन लॉज अमेंडमेंट हुई थी। ये बिल कब था, कब आया था, अ, जो है 2021 में, 2021 में, ओके। तो ये था हमारा फाइनेंशियल बिल। ओके, नेक्स्ट हम करते हैं कौन सा हमारा बिल है, लास्ट हमारे पास फोर्थ जो टाइप बचती है वो है हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल है, ठीक है, वो हम करते हैं।
तो नेक्स्ट क्या है हमारे पास? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स। तो इसमें क्या आ जाता है? सीक्स टू चेंज और चेंज वन और मोर जो है प्रोविजंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। क्या होता है कि अगर जो है किसी कॉन्स्टिट्यूशन में किसी प्रोविजंस को, एक प्रोविजन को या एक से ज्यादा प्रोविजंस को अगर चेंज करना है तो उसके लिए क्या किया जाता है? मतलब कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन में किसी भी तरह का बदलाव करना हो, किसी तरह का भी चेंज मतलब बदलाव, जहाँ फिर कुछ ऐड करना है, जहाँ फिर कुछ डिलीट करना है कॉन्स्टिट्यूशन से, तो उसके लिए क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की जाती है। तो उसके लिए भी क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो है बिल होते हैं, ठीक है। तो does not require president prior जो है रिकमेंडेशन। इसके लिए जैसे मनी बिल में हो गया या फिर फाइनेंशियल बिल में होता है, तो उसमें तो क्या करते हैं कि पहले जो है रिकमेंडेशन ली जाती है किनसे? प्रेसिडेंट से। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता। इसमें क्या होता है कि इसमें जो है प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन नहीं ली जाती। ओके, उसके बाद कैन बी जो है प्रेजेंटेड इन ईदर हाउस। इसको किसी भी, किसी भी अपर हाउस, लोअर हाउस, या मान लो लोकसभा, राज्यसभा, किसी भी हाउस में जो है पेश कर सकते हैं किसको? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को, ठीक है, अमेंडमेंट बिल को। ओके, तो require special majority in each of pass. Each of pass का मतलब यहाँ पे जो है स्पेशल मेजोरिटी, तो स्पेशल मेजोरिटी चाहिए हमें किसके लिए? कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के लिए। तो स्पेशल मेजोरिटी ली जाएगी तब जाके इसको जो है पास किया जाएगा। Okay, can be deadlock issue, इसमें भी डेडलॉक इशू आ, आ सकते हैं, जैसे कि इसमें फाइनेंशियल बिल में आ सकते हैं डेडलॉक इशू, ऐसे जो इसमें डेडलॉक इशू जो है आएँगे, आ सकते हैं। लेकिन इसमें क्या है, but can't be a joint session to resolve it. इसको रिजॉल्व करने के लिए जैसे फाइनेंशियल बिल में क्या है, ज्वाइंट सेशन बुलाया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता। बट इसमें जो है क्या है, इसमें ज्वाइंट सेशन नहीं बुलाया जाता। ओके, अब देखो नेक्स्ट क्या है, इसमें आता है twenty fourth constitutional amendment bill आता है। कब आया था? आ, जो है 1967 में। इसमें क्या था, मेड इट कंपल्सरी। इसमें क्या कहा गया कि ये जरूरी है, कंपल्सरी है कि ऐसा होना ही चाहिए फॉर द प्रेसिडेंट। किसके लिए? Made it compulsory for the president to give given given his assent to constitutional amendment bill. तो क्या है उस पे जो है क्या है, अप्रूवल चाहिए, किसकी चाहिए ही चाहिए, कंपल्सरी है किसकी, प्रेसिडेंट की। ओके, किस पे चाहिए, किस बिल पे चाहिए अप्रूवल प्रेसिडेंट की, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पे। लेकिन अब जो है क्या है, अब ऐसा नहीं है। ओके, तो ये जो था ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन जो अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल था, उसमें जो है 1967 में ये कहा गया कि made it compulsory for the president.
To gives his assent to constitution amendment bills. Clear? तो ये था हमारा आज का टॉपिक, कौन सा? Types of bills in parliament. अब देखो कुछ, अब इसमें हमने जो है कुछ बातें की हैं, कुछ इसमें मतलब कि जानना है, सिंपल मेजोरिटी हो गया, स्पेशल मेजोरिटी हो गया, इफेक्टिव मेजोरिटी हो गया, तो वो क्या है उसके बारे में आपको मैं थोड़ा सा बताती हूँ क्या होते हैं। सबसे पहले बात, सबसे एब्सोल्यूट मेजोरिटी होती है। इसमें क्या होता है, more than, more than 50% of the total house जो स्ट्रेंथ होगी। मान लो टोटल स्ट्रेंथ कितनी है, 100 है मान लो, किसकी, दोनों हाउसेस की, तो उसमें से 50% जो होगा उसके, उसे हम जो है कह के कौन, मतलब कि उसमें से 50% जो है, मान लो उसमें से सौ, सौ परसेंट है, सौ परसेंट से 50 ने जो है मेच्योरिटी मतलब कि शामिल है, तो उसे हम कहेंगे एब्सोल्यूट मेजोरिटी, ठीक है। लेकिन जो सिंपल मेजोरिटी उसमें क्या होता है कि majority of more than 50% of those present and voting. अब जो है क्या होगा, मान लो सौ टोटल जो है क्या है, 100 पर्सन है, 100 मेंबर है, लेकिन उसमें जो है कितने प्रेजेंट हुए, कितनों ने वोटिंग दी है, वो जो है सिंपल मेजोरिटी होती है। मान लो 100 है, 100 में से प्रेजेंट हुए कितने, 100 में से प्रेजेंट हुए जो हुए वो हुए नब्बे, नब्बे हुए, तो 90 में से 50% चाहिए, ठीक है, मोर देन 50%, तो मतलब मान लो पचास, नब्बे आए, नब्बे में से पैंतालीस या फोर्टी फाइव या forty six, more than fifty percent होना चाहिए, तो उससे फोर्टी सिक्स भी हो सकते हैं, तो वो वाली होगी सिंपल मेजोरिटी। ओके, उसके बाद इफेक्टिव मेजोरिटी कहती है टोटल स्ट्रेंथ। टोटल स्ट्रेंथ कितनी है, मान लो टोटल स्ट्रेंथ है एक, एक सौ, एक सौ दस, और नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, नंबर ऑफ वैकेंसीज सारी कितनी है, 10 है, तो उसमें जो है हमारे पास जो इफेक्टिव मेजोरिटी होती है वो कितनी होगी, 100, ओके, 100 हो जाएगी। ऐसे ही जो है क्या है, नेक्स्ट जो होती है हमारे पास वो कौन सी होती है, स्पेशल मेजोरिटी, जब हमें, हमने अभी यहाँ पे बात की ये वाली, ठीक है ना, ये वाली स्पेशल मेजोरिटी। तो स्पेशल मेजोरिटी क्या होता है, majority of second two by third, ठीक है, क्या है, majority of two by third members present in voting. मान लो कि जो है क्या होना चाहिए कि जैसे 100 मेंबर है, 100 में से क्या है 2/3 हिस्सा होना चाहिए, उसमें से प्रेजेंट होने चाहिए, उनके वोटिंग आनी चाहिए। वोटिंग कितनी की आनी चाहिए, कितनी की मेजोरिटी होनी चाहिए, वन जो है टू बाय थर्ड। मान लो 90 मेंबर आए, ठीक है ना? स्पेशल मेजोरिटी में क्या है? हंड्रेड में से प्रेजेंट कितने हुए? नब्बे। तो हमें चाहिए दो बटा तीन। तो इसको हम डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? तीन। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? साठ। तो साठ मेंबर्स जो हैं, अगर हमें वोट करेंगे, तब जाके हमारी स्पेशल मेजोरिटी बनेगी। यानी कि नब्बे में से कितने होने चाहिए? साठ होंगे। तो ऐसे ही क्या है कि मान लो जितने मेंबर होंगे, उनको जो है टू बाई थर्ड से हम डिवाइड करें मतलब कि उन कैलकुलेशन करेंगे तो जो हमारे पास आएगा, वो होंगी हमारी स्पेशल मेजोरिटी। स्पेशल मेजोरिटी देखो, आधे से ज़्यादा हो जाती है। नब्बे का आधा अगर हम बात करें तो फोर्टी फाइव होगा, लेकिन ये क्या है? पंद्रह अधिक है। तो ये क्या होगी? स्पेशल मतलब कि खास जो मेजोरिटी चाहिए, बहुमत चाहिए तो वो हमें जो है प्राप्त करना पड़ेगा। तो इसे कहते हैं मेजोरिटीज के। तो ये आपको मुझे लगता है कि आपका टॉपिक क्लियर होगा, अब इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा। तो types of bill in parliament ये हमारा टॉपिक था। Okay, thank you.